नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, वणक्कम। F A Qs with Aadil Chimthanawala के साथ आपका स्वागत है ये सीरीज में। और आज का एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है एल्ब्यूमिन पे। तो क्वेश्चन ये है कि सब पेशाब के अंदर एल्ब्यूमिन प्रोटीन अगर जाता है तो इसके क्या कारण हो सकते हैं और इसके लिए कुछ homeopathy में उपाय है क्या, या हम क्या कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इनफैक्ट इतना कॉमन हो गया है एल्ब्यूमिन। एक एल्ब्यूमिन अपना प्रोटीन है, खून के अंदर रहता है वो, और नॉर्मल इंसानों के अंदर चाहे वो बच्चे हो कि बड़े हो तो वो पेशाब में नहीं जाता। किडनीज उसको अलाउ नहीं करती कि एल्ब्यूमिन जा सके। और कुछ लोगों के अंदर जाता भी है फैमिलियल, तो बहुत ही कम मात्रा में जाता है, उतना कि वो पेशाब के अंदर डिटेक्ट ना हो। जो हम लोग डिपस्टिक टेस्ट करते हैं उसके अंदर डिटेक्ट ना हो। यदि कुछ अवस्था में एल्ब्यूमिन थोड़े दिनों तक जा रहा है, फॉर एग्जांपल है प्रेगनेंसी के टाइम पे एल्ब्यूमिन जा रहा है लेकिन रुक गया, तो उसको कुछ नहीं करते। या कुछ पर्टिकुलर डाइट है <clears throat> और मैं सपोज फॉर एग्जांपल मैं nagpur में रहता हूं, मेरा पर्टिकुलर टाइप ऑफ डाइट है। अब मैं कुछ दिनों के लिए यू एस गया और वहां पर का कुछ खाना चेंज हो गया और उस टाइम पे मैं कुछ diet high very high protein diet है और उसमें थोड़े टाइम के लिए एल्ब्यूमिन जा रहा है और डिटेक्ट किया और जा रहा है, फिर वापस मैं nagpur आ गया तो मेरा सब चीज़ ठीक हो गया। तो ऐसे कंडीशन के अंदर भी हम कुछ करते नहीं हैं। लेकिन बार बार जा रहा है यूरिन पे एल्ब्यूमिन और तो हम उसको ग्रेडिंग करते हैं कि कितना जा रहा है। तो हम लोग one plus, two plus, three plus और फोर प्लस। फोर प्लस मतलब बहुत ज्यादा जा रहा है, तो यूरिन बिल्कुल गाढ़ी हो जाती है, टर्बिड होती है, उसे एक पर्टिकुलर टाइप की बास आती है, ठीक है। ये तो एक बहुत खतरनाक चीज हुआ। One plus, two plus, three plus और फोर प्लस। तो इसके अनेक कारण है। सबसे पहले कारण देखते हैं कि भाई कौन सी उम्र में जा रहा है। अगर अडल्ट्स में जा रहा है अठारह से लेकर पैंसठ साल के लगभग उम्र के अंदर, तो सबसे पहले देखते हैं कि diabetes तो नहीं है इनको, शुगर तो नहीं है, और शुगर है तो कितने साल से है, और अगर है तो फिर उस किडनी को वो नुकसान पहुंचा रहा है। दूसरा है इनको ब्लड प्रेशर है, और ब्लड प्रेशर है तो कैसा है, कंट्रोल्ड है कि अनकंट्रोल्ड है और कितने साल से है। और बी पी के वजह से, हाई ब्लड प्रेशर के वजह से किडनी तो नुकसान नहीं हो रही उसकी वजह से। तो ये diabetes और हाई ब्लड प्रेशर सबसे कॉमन कारण है एल्ब्यूमिन जाने के इंडियन पॉपुलेशन के अंदर।
अगर वो दोनों भी नहीं है या दोनों साथ में है तो दोनों का कंट्रोल बहुत अच्छा होना चाहिए। ब्लड शुगर लेवल्स का कंट्रोल अच्छा होना चाहिए, ब्लड प्रेशर का कंट्रोल अच्छा होना चाहिए। तीसरा है ड्रग्स। कई बार हम कहीं कई बीमारी दूसरी बीमारियों के लिए कुछ ड्रग्स ले रहे हैं, वो ड्रग्स की वजह से कहीं किडनी को नुकसान तो नहीं हो रहा है, वो देखना पड़ता है। चौथा है कि किडनी की खुद की बीमारी, जिसको हम बोलते हैं नेफ्रोटिक सिंड्रोम और नेफ्राइटिक सिंड्रोम। नेफ्रोटिक सिंड्रोम का मतलब होता है एक आ, ऐसा टाइप का ऑटो इम्यून disease जो कहीं पूरे ब्लड के अंदर है, दूसरे कोई ऑर्गन के अंदर, और किडनी बेचारे एक छोटा सा पार्ट बन रहा है। ये नॉर्मली बच्चों में देखा जाता है, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल के बच्चों, छोटे छोटे बच्चों के अंदर, जहां पेशाब के अंदर प्रोटीन्स या एल्ब्यूमिन बहुत ज्यादा जा रहा है और बच्चा फूल जाता है, फूलता है because ये जो एल्ब्यूमिन प्रोटीन है वो ब्लड में एक बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है। वो ब्लड के अंदर जो पानी वाला तत्व है उसको एक एक साथ रखता है, ठीक है। अगर एल्ब्यूमिन कम हो जाता है ब्लड के अंदर तो फिर फूलन सूजन चालू हो जाती है, ये अच्छी बात नहीं है। प्रोटीन होना एक मात्रा में जरूरी है। लीवर की बीमारी में भी प्रोटीन का जो संतुलन है बॉडी के अंदर वो बिगड़ जाता है। तो सबसे पहले हमको देखना है कि किडनी की खुद की बीमारी तो नहीं है। किडनी के अंदर इन्फेक्शंस बहुत ज्यादा होते हैं, उसके अंदर भी जाता है। यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन के अंदर, सीवियर यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन खासकर प्रेगनेंसी के टाइम पर अगर जा रहा है, या प्रेगनेंसी के अंदर बिना इन्फेक्शन के अंदर यूरिन में एल्ब्यूमिन जा रहा है, तो उसका बी पी मॉनिटरिंग करना जरूरी है। तो दोस्तों ये कुछ कारण हुए जहां एल्ब्यूमिन जाता है। अगर हम क्या कर सकते हैं homeopathy के अंदर, सबसे पहले तो एल्ब्यूमिन कितना गया है और उसके वजह से कॉन्स्टिट्यूशन यानी बॉडी के ऊपर बहुत फर्क पड़ रहा है कि नहीं, तो हम एल्ब्यूमिन डाइट में चेंज करते हैं। अगर नॉन वेजिटेरियन है तो एग वाइट अगर दे सकते हैं, एग्स खा सकते हैं। Egg white is a very good source of albumin. White meat दे सकते हैं, और अगर वेजिटेरियन है तो आपके न्यूट्रिशन से बात करके uh, आपको प्रोटीन आपको बढ़ाना पड़ेगा या फिर प्रोटीन पाउडर आपको लेना पड़ेगा। ये तो हुआ डाइट। दवा क्या कर सकते हैं, यदि बीमारी पकड़ में आ गई और अगर हम लोग ब्लड शुगर और ब्लड प्रेशर मैनेज कर सके तो बहुत अच्छा, वो हम लोग कर लेंगे। एंड उसके बावजूद भी प्रोटीन जा रहा है, खास करके प्रेगनेंसी के अंदर सबसे अच्छी दवा homeopathy के अंदर है वो है हेलोनियस करके। हेलोनियस एक मदर टिंचर फॉर्म में हम लोग देते हैं, पोटेंसी फॉर्म में भी दे सकते हैं उसको, बट because के लंबे समय तक देना पड़ता है तो हम लोग दस से पंद्रह बूंद दिन में तीन बार या दो बार, डिपेंडिंग ऑन कितना albumin, one plus, two plus, three plus के फोर प्लस, ये एक है।
दूसरा है, यदि एल्ब्यूमिन तो जा रहा है लेकिन क्रिएटिनिन वैल्यूज भी हेर फेर हो रहे हैं, क्रिएटिनिन वैल्यूज थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, नॉर्मल अडल्ट्स के लिए one point four milligram per decilitre रहता है क्रिएटिनिन वैल्यूज, वन पॉइंट फाइव हो रहा है या टू हो रहा है या टू पॉइंट फाइव हो रहा है और एल्ब्यूमिन जा रहा है, तो बहुत अच्छी दवा है जिसका नाम है Eels serum. Eel serum one X, two X या थ्री एक्स पोटेंसी में देते हैं because ये मदर टिंचर में नहीं अवेलेबल है। नॉर्मली सेवन एक्स पोटेंसी के अंदर लिक्विड फॉर्म में भी मिलती है, इजीली मिलती है। इसको भी दस पंद्रह से दस से पंद्रह बूंद दिन में तीन बार आप दे सकते हैं एक महीने दो महीने के अंदर, एंड आप उसको इवैल्यूएट कर सकते हैं। दोस्तों, जो भी दवा बताता हूं प्लीज अपने Homoeopath से कंसल्ट कीजिए। और ये जो है वो सिर्फ सजेशंस है, हर पेशेंट के लिए इंडिविजुअलाइजेशन एक रूल है homeopathy का। मैंने जो बताया वो जनरल बताया, हमारे एक्सपीरियंस के हिसाब से बताया, लेकिन ये सभी पेशेंट के लिए सही हो ऐसा आपका Homoeopath डिसाइड करेगा या आपका डॉक्टर डिसाइड करेगा। कोई भी प्रश्न हो वे वीडियो के नीचे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम पे aadilhomoecentre के नाम से हो, वहां पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहां भी प्रश्न पूछ सकते हैं। फर्स्ट सितंबर से तीस सितंबर हमारा इंटर्नशिप प्रोग्राम है। अगर आप हमसे सीखना चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो day to life day life के अंदर एक Homoeopath फेस कर सकता है, तो हम उसको सॉल्व करने का प्रयत्न करेंगे। आप कांटेक्ट कर सकते हैं nine three zero seven nine six five six one eight पे। अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं, mumbai में first Sunday of every month आता हूं, बाकी दिन nagpur महाराष्ट्र में रहता हूं। आप कांटेक्ट कर सकते हैं same number nine three zero seven nine six five six one eight पे। कार्डियोलॉजी एंड homeopathy में हम लोग दो दिवसीय वर्कशॉप करने वाले हैं सोलह और सत्रह सितंबर को। यदि आप हमसे इंटरेस्टेड सीखने के लिए तो it's offline workshop, online नहीं रहेगा, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं nine three zero seven nine six five six one eight. ये nagpur महाराष्ट्र में रहेगा, तो आपको हमारे साथ यहाँ आना पड़ेगा और रहना पड़ेगा। दोस्तों, thank you very much.